राजिस्तान के सियासी संकट को लेकर हर रोज नया घटना क्रम सामने आ रहा है सियम अशोग गैलोत और गवर्णर कलराज मिश्रा के बीच विधान सबा सत्र की तारीक को लेकर चले लंबे गती रोद के बाद सियम की ओर से अब सत्र के लिए नई तारीक 14 अगस्त का प्रस्ताब दिया गया है सियम गैलोत के कई अनुरोधों के बाद राजस्तान के राजेपाल ने 14 अगस्त से विधान सबा सत्र को मंजूरी दे दी इस बीच हर्याना में डेरा डाले सच्चिन पाइलेट खेमे की विधायकों ने कहा कि वे विधान सबा सत्र में हिस्सा लेंगे गैलोत के खिलाव बागी तेवर अक्तियार किये सच्चिन पाइलेट और उनके सहयोगी 18 विधायकों ने कथित तौर पर पहली बार जैपुर लोटने के लिए सुरक्षा की मांग की हालांकी इन विधायकों के राजधानी जैपुर लोटने की कोई तारीक तैर नहीं की गई है इससे पहले सीम और गवर्नर के बीच विधायन सबा सत्र की तारीक को लेकर चले गती रोट के बाद आखिर कार राजधाल कलराज मिश्रा ने गहलोट सरकार को 14 अगस्त को सत्र बुलाने की मनजूरी दे दी राज़पाल की ओर से बुद्वार की देर शाम इस बारे में मनजूरी दे दी गई सीम गहलोट सत्र बुलाने की अपनी मांग के साथ पिछले दो हफ़तों के दौरान गवर्नर से चार बार मुलाकात कर चुके थे वही उनकी कैबिनेट की ओर से सत्र को लेकर तीन प्रस्ताव भी भेजे गए जिने गवर्नर ने वापस लोटा दिया था SPN 9 Newsroom से शालनी जाकी रिपोर्ट